नमस्ते friends, I am your host Rahul Majumdar and this is Kishalay Art School. Kishalay Art School के इस वीडियो ट्यूटोरियल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो ट्यूटोरियल के जरिए मैं आप सभी से कम्युनिकेट करता हूं दुनिया के एक चुनिंदा ग्रेट आर्टिस्ट और उनके द्वारा किए गए one of the most great work को लेकर के डिस्कशन के द्वारा। आज भी मैं उसी उद्देश्य को सामने रखकर आप सभी से मिलने आया हूं। आज मैं आप सभी के सामने जो ग्रेट आर्टिस्ट के बारे में बोलूंगा वो भारतवर्ष के one of the great artist है Jamini Roy. उससे पहले मेरे चैनल Kishalay Art School को आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको पूरी बात पता चले। Jamini Roy जो इंडिया की one of the great painter है, उनके द्वारा किए गए एक पेंटिंग का नाम है Mother and Child. ये नाम यानी टाइटल सुन के ही आप सभी को पता चल रहा है Mother and Child यानी माँ और बच्चा। यहां पर ये आपके स्क्रीन के ऊपर जो पेंटिंग दिखाया जा रहा है यही है Mother and Child और ये वर्टिकल फॉर्म में किया गया पेंटिंग है, यानी लंबा है पेंटिंग। और इस पेंटिंग को आप लोग गौर से देखिए। पहले तो ये पेंटिंग करने का साल क्या है, 1930, यानी 1930 में ये वर्क Jamini Roy ने किया था। इस काइंड ऑफ विषय को लेकर के, यानी Mother and Child विषय को लेकर के बहुत सारा painting all over the world बहुत सारे पेंटर ने किया है। पर इस पर्टिकुलर पेंटिंग को आप गौर से देखिए, इसमें क्या है मोटिव। यहाँ पर दो फिगर्स है और दो फिगर्स देखिए टू डायमेंशनल फॉर्म्स में यहाँ पर दिखाया गया है। यहाँ पर एक मदर है और एक चाइल्ड है। यहाँ पर मदर देखिए, मदर को क्लॉथ चढ़ाया गया है यानी साड़ी में है, और जो बच्चा है वो देखिए फुल्ली नेकेड है, यानी बच्चे के अंग में कोई भी वस्त्र नहीं है। और यहाँ पर देखिए यूनिवर्सल मदरहुड को दिखाया गया है, यूनिवर्सल अनकन्वेंशनल लव, जिसमें कोई कंडीशन नहीं रहता जिस प्रेम में, वही है Mother and Child का प्रेम। यानी इन दोनों में जो संबंध है इसमें कोई भी बाधा या कोई भी शर्त नहीं होता, ये बशर्ते एक लव है, यानी इसमें कोई शर्त नहीं लगाया जा सकता। और इस पेंटिंग को आप लोग गौर से देखिए, इसमें क्या-क्या कलर दिया गया है पहले तो वो देख लेते हैं। उससे पहले क्या मेथड में किया गया है, इस पेंटिंग को किया गया है टेम्परा, टेम्परा वर्क में इस पेंटिंग को किया गया है। और इस पेंटिंग को आप लोग गौर से देखिए, इसमें क्या-क्या कलर दिया गया है। <clears throat> इसमें रेड है, इसमें वर्मिलियन है, इसमें आप लोग इंडियन रेड को देख सकते हैं, ब्राउन देख सकते हैं, वाइट देख सकते हैं, येलो देख सकते हैं, ग्रीन देख सकते हैं, ब्लैक देख सकते हैं, ग्रे शेड देख सकते हैं। यहाँ पर सभी कलर्स बखूबी तरीके से यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है।
और इस पेंटिंग को देखने से कलर हमें ग्लोइंग लगते हैं। ये टेम्परा वर्क में है फिर भी ग्लोइंग लगते हैं। ये सभी कलर अर्थी कलर है और इस कलर को प्लेइंग करने का यहाँ पर जो तरीका है वो बहुत ही अच्छा है, यानी कि कलर कहीं पर भी गैप्स नहीं है, एकदम सपाट करके यहाँ पर पूरा कलर से रंगा गया है। और यहाँ पर अगर आप लोग बैकग्राउंड देखें, बैकग्राउंड में हम, अगर हम लोग आए तो बैकग्राउंड है डेकोरेटिव। यहाँ पर देखिए डेकोरेटिव बैकग्राउंड हमें कुछ फोक कल्चर्स को दर्शाता है, जैसे कि बहुत सारे <clears throat> ऐसे फोक कल्चर्स हैं जहाँ पर बैकग्राउंड यानी वॉल और कोई भी बैकग्राउंड बहुत सारे डेकोरेटिव कैरेक्टर्स से रंगा जाता है, जैसे फ्लावर्स, कोई शेप्स। यहाँ पर भी आप लोग फ्लावर्स और लीव्स आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड में एक सर्टन बड़ा वाला फ्लावर है और उसको छोड़ के बाकी जगहों पर देखिए छोटा-छोटा फ्लावर्स से रंगा गया है और फ्लावर्स यहाँ पर वाइट कलर से किया गया है। वाइट कलर से बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं किया गया है फ्लावर्स को, फिर भी फ्लावर्स देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है। और बैकग्राउंड में जो छोटे-छोटे फ्लावर्स है उसके साथ-साथ कुछ लिप्स भी है और ये प्रकृति को शायद दर्शा रहा है, यानी प्रकृति में जो सुंदरता है मदर विथ चाइल्ड, वही सुंदरता हमें दिखाई दे रहा है। यही कोशिश थी Jamini Roy की कि प्रकृति में जो सुंदरता होती है, प्रकृति जो प्यार करता है, जो प्यार की बहिर्प्रकाश होता है फ्लावर, लीव्स, इन सभी के जरिए वही यहाँ पर मदर और चाइल्ड की जो लव है उसको दर्शा रहा है। तो इस पेंटिंग में कलर का डेफिनेशन हो गया, बैकग्राउंड भी हो गया। अब आप लोग देखिए यहाँ पर लाइनिंग का बहुत बढ़िया इस्तेमाल किया है Jamini Roy ने। Jamini Roy की पेंटिंग की खासियत ही यही थी कि लाइनिंग बहुत बढ़िया था और लाइनिंग इतना परफेक्टली डन कि इसमें आप लोग वॉल्यूम और रिदम दोनों ही देख सकते हैं। यानी वॉल्यूम मेरे हिसाब से यही है कि लाइनिंग में जहां पर आप देखिए बहुत चौड़ा करके ब्रश से लाइनिंग किया गया है उस जगह को देखिए, और जहां पर पतला ब्रश स्ट्रोक्स किया गया है, यानी एक ही लाइन में ऊपर से नीचे तक आप रिदम देख सकते हैं। यही थी Jamini Roy की बहुत बढ़िया खासियत। और Jamini Roy folk painting से, इंडियन फोक पेंटिंग से और बंगाल की फोक कल्चर से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। और यही कल्चर का एक नमूना हमें Pattachitra कला और कालीघाट पेंटिंग में भी दिखाई देता है। और वही कल्चर को Jamini Roy ने फिल्टर किया और अपने हिसाब से इसे कन्वर्ट करके अपने स्टाइल बनाया। यानी Jamini Roy इस फोक कल्चर की जो ड्राइंग स्टाइल है उसको अपनाया और अपना ही एक रूप दिया, और वही दुनिया भर में बहुत फेमस है। ये पेंटिंग वर्तमान में नेशनल गैलरी of modern art New Delhi में रखा गया है। ये पेंटिंग को आप जब देखेंगे, मेरे हिसाब से और एक बात इस पेंटिंग के लिए बहुत ज़्यादा लाजमी होगा कि ये पेंटिंग एक थ्री डी इफेक्ट देता है। जैसे हम लोग वर्तमान में देखते हैं कि बहुत सारे पेंटिंग होते हैं कि फ्रेम जो किया जाता है, फ्रेम के बाहर भी पेंटिंग के सब्जेक्ट आ जाता है, यानी एक थ्री डी मूवमेंट क्रिएट करने की कोशिश रहता है। वही यहाँ पर बहुत सालों पहले 1930 में Jamini Roy ने भी किया था। आप बॉर्डर पिक्चर के आउटसाइड बॉर्डर लाइन को अगर आप देखेंगे तो आप देख सकेंगे आउटसाइड बॉर्डर लाइन के बाहर भी हाथ और सर बोलिए कुछ कुछ पोर्शन बॉर्डर लाइन के बाहर भी दिखाया गया है, यानी ये three D effect Jamini Roy के पेंटिंग में एक खासियत बोल सकते हैं आप, इसे भी एक नज़रिया बोल सकते हैं। Jamini Roy की पेंटिंग में ये सभी खासियत थे। और यहाँ पर ऑर्नामेंटेशन देखिए, बहुत सिंपल ऑर्नामेंटेशन है, मदर और चाइल्ड दोनों ही ऑर्नामेंट से सजाया गया है, but white ornaments, simple simple lines white. और यहाँ पर देखिए मदर को जो साड़ी में, अ, दिखाया गया है उसमें देखिए बॉर्डर है, नीचे बॉर्डर है बहुत हल्का तरीके से, और जो आंचल है, आंचल जब नीचे को आ रहा है वहां पर देखिए वाइट ग्रीन समथिंग कलर्स का एक बढ़िया इफेक्ट आपको बॉर्डर में दिखाया जा सकता है। और देखिए यहाँ पर जो चाइल्ड है इसे बेबी कृष्णा यानी Jamini Roy की जो सीरीज है बेबी कृष्णा, उससे बहुत ज़्यादा मेल खाती है। यहाँ पर जो बच्चे को मदर ने बाईं ओर अपने, अ, गोद के ऊपर बिठाया है, उस जो पॉस्चर है उस पॉस्चर को देखिए, आपको एक हिंट ऑफ टच में आपको ले जाएगा। खजुराहो और, अ, कोणार्क में जो पत्थर से किया गया फिगर्स है उसका जो मूवमेंट है वो आपको एट ए ग्लेंस में दिखाई देगा अगर आपको जानकारी है तो। तो Jamini Roy उस टाइप ऑफ वर्क से भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। और यहाँ पर देखिए दोनों ही फिगर्स के जो आंखें हैं वो देखिए, अ, बहुत ज़्यादा, अ, बड़ी है, यानी ये भी फोक कल्चर की एक स्टाइल है। और दोनों में एक लव यहाँ पर दिखाया जा रहा है और फिगर को ऐसे यहाँ पर कंपोस्ट किया गया है कि पूरा पेंटिंग में फिगर फुल्ली कंपोज्ड है, यहाँ पर कोई भी गैप नहीं है सरफेस में या बैकग्राउंड में। ये एक कंपोजिशन बढ़िया होने का बहुत बहुत ही काबिल वर्क है। तो मुझे ये पेंटिंग बहुत अच्छा लगा, आशा करते हैं आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। और आप लोग बार-बार इस पेंटिंग को देखिए तभी आपको सही तरीके से इस पेंटिंग की जो खासियत है वो पता चलेगी।
आशा करते हैं मेरे ये स्पीच आपको इस पेंटिंग को समझने में कुछ हद तक सहायक होगा, तो तभी मैं मेरे ये श्रम को सार्थक मानूंगा। आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद। आप वीडियो को एंड तक देखें। मेरे चैनल Kishalay Art School को आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज के लिए इतना ही। नमस्ते friends and thank you all.